तो दोस्तों यह है flipkart. Flipkart को अगर आपने अपडेट कर लिया है और फ्रेंड्स यहाँ से कोई ऑर्डर आप cancel करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स थोड़ी सी दिक्कत हो रही है order cancel करने में, वही दिक्कत को दूर करेंगे आज के वीडियो में। यहाँ से फ्रेंड्स हम कोई भी ऑर्डर अपना एक मैंने कर रखा है cancel करेंगे। और फ्रेंड्स आपने भी अगर कोई order cancel करना है तो इस वीडियो को ठीक से पूरा देखना, आपका भी order cancel हो जाएगा। तो वीडियो को अभी लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो यहाँ से आगे बढ़ाते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैंने flipkart को ओपन कर दिया है। यहाँ से फ्रेंड्स आप काफ़ी कुछ खरीद लेते हैं। देखिए यहाँ से काफ़ी कुछ आप सर्च करके या होम पेज से यहाँ ऑर्डर कर लेते हैं। लेकिन फ्रेंड्स आप cancel करने जा रहे होंगे, आप अपडेट कर लिए तो यहाँ थोड़ी दिक्कत हो रही होगी। तो अपने ऑर्डर को cancel करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ होम दिखेगा, कैटेगरी दिखेगी, नोटिफिकेशन दिखेगा, अकाउंट दिखेगा और यहाँ कार्ड दिखेगा। तो आपको कार्ड में जाना है। कार्ड में आपको सबसे टॉप में चार ऑप्शन दिखते हैं। देखिए order, wish list, coupons, help centre. और यहाँ फ्रेंड्स आपके ऑर्डर वगैरह ऊपर ही दिख जाते हैं, यहाँ कुछ नहीं दिखता है। नीचे अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ काफ़ी कुछ दिखता है, लेकिन आपको जाना है order cancel करने के लिए ऑर्डर, ऑर्डर्स में। ऑर्डर्स में जैसे ही जाएंगे फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखिए एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ जो भी आपने ऑर्डर कर रखे हैं, यहाँ मैंने काफ़ी ऑर्डर किए थे, ये देखिए ये वाला ऑर्डर मैंने आज ही किया था और इसको cancel करना है। देखिए मैं ऑर्डर पे क्लिक करूँगा, मेरा ऑर्डर जो मैंने आज किया था ये ओपन हो जाएगा। अब देखिए your order has been placed Monday आठ तारीख को, यानी कि आज। शिफ्ट अभी हुआ नहीं है। और फ्रेंड्स शिफ्ट होने के बाद भी आप इस ऑर्डर को cancel कर सकते हैं। और यहाँ पे फ्रेंड्स आप देखेंगे तो यहाँ से नीचे आप कहीं भी देखेंगे फ्रेंड, यहाँ पे आपको कहीं भी नहीं दिखेगा order cancel. यहाँ पे order cancel आपको ढूंढना पड़ेगा। तो यहाँ फ्रेंड्स कहीं ऐसा दिया नहीं गया है कि जिससे आप ऑर्डर को cancel कर सकें। ये देखिए यहाँ पे सेंड ऑर्डर डिटेल, देखिए यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ पे नंबर देंगे, आपके नंबर पे ऑर्डर डिटेल आ जाएगी। लेकिन फ्रेंड्स आप इस ऑर्डर को cancel kaise करेंगे, देखिए यहाँ काफ़ी ढूंढते रह जाएंगे लेकिन आपको यहाँ पे order cancel करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। सी ऑल अपडेट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे भी अपडेट दिख जाएगी, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे भी order cancel करने का कोई ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ से बैक करते हैं और फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए नीड हेल्प में जाएंगे। नीड हेल्प में जाके भी फ्रेंड्स यहाँ पे आप चैटिंग कर सकते हैं। ये देखिए ये सारी चैटिंग यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन यहाँ भी आपको दिख नहीं रहा है कहीं order cancel करने का ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक करते हैं, बैक करते हैं फ्रेंड्स, ऑर्डर एक बार फिर से ओपन करते हैं और यहाँ पे देखिए एडिट ऑर्डर दिखेगा, इस पे क्लिक करना है आपको। अब यहाँ तीन ऑप्शन खुलेंगे, I want to change my phone number, I want to change the delivery address, I want to cancel my order. यहाँ पे है फ्रेंड्स, इस पे क्लिक कर देना है, I want to cancel my order. अब यहाँ पे आपको दिखेगा if you cancel now you may not be able to purchase this product again, और यहाँ पे फ्रेंड्स दो ऑप्शन दिखेगा, I would like to keep the order और दूसरे में दिखेगा कैंसिल ऑर्डर। इस पर क्लिक कर देंगे कैंसिल ऑर्डर पे। अब देखिए यहाँ से आपसे पूछ रहा है आप क्या रीज़न देना चाहते हैं। यहाँ रीज़न है friends, I want to change the delivery address, price, I want to change the contact detail, I want to change. अब यहाँ से हमें कुछ ना कुछ ज़रूर सेलेक्ट करना है। अब सेलेक्ट वही करना है फ्रेंड्स जो आपको यानी कि इन्हें भी अच्छा लगे और आपका रीज़न भी सही हो। My reason are not listed, इस पर क्लिक करके और फ्रेंड्स यहाँ पे कर देंगे नेक्स्ट टाइम। देखिए फ्रेंड्स उन्हें भी पता चल जाएगा और हमारा काम भी यहाँ से हो जाएगा। और यहाँ पे कर देंगे नेक्स्ट टाइम और यहाँ फ्रेंड्स सबमिट कर देंगे। अब देखिए cancel, confirm, check status, keep shopping. अब स्टेटस पे क्लिक करेंगे और यहाँ हमारा देखिए यहाँ आठ तारीख को ऑर्डर हुआ और यहाँ order cancel हो गया। तो ऐसे करके आप Flipkart का ऑर्डर भी कैंसिल कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में।